नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। भाई साहब दिल जीत लिया। सबसे पहले सैल्यूट है यार Sarfraz Khan को, सैल्यूट है, क्योंकि एक वक्त मुश्किल था। आ, Team India के विकेट अगर गिर गए थे ऊपर वाले, मैं बात करूं यशस्वी जायसवाल की, rohit sharma की, उस वक्त Sarfraz Khan ने यार ये बता दिया, ये लड़का बेशक छोटा पैकेट है लेकिन बड़ा धमाका है भाई साहब। अभी बेशक कम उम्र में का खिलाड़ी है लेकिन तजुर्बा बहुत है यार। Sarfraz Khan का जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। जिस तरीके की मैच्योरिटी के साथ Sarfraz Khan बल्लेबाजी कर रहे हैं, जिस तरीके से Sarfraz Khan खेल रहे हैं, और अभी तो करियर की शुरुआत है, अभी तो पूरा लंबा सफर बाकी है Sarfraz Khan का। अगर करियर की शुरुआत में इतनी मैच्योरिटी दिखाएंगे Sarfraz Khan तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Sarfraz Khan आने वाले वक्त में कितने बड़े बल्लेबाज बनेंगे। पहले virat kohli के साथ Sarfraz Khan ने पार्टनरशिप की, बहुत बड़ी पार्टनरशिप की, शतकीय पार्टनरशिप की। उस पार्टनरशिप ने कहीं ना कहीं Team India को एक मजबूत नींव दे दी। कहीं ना कहीं ये जो खतरा Team India के ऊपर मंडरा रहा था, साढ़े तीन सौ से ऊपर का टारगेट न्यूजीलैंड ने Team India को दिया था और ये खतरा मंडरा रहा था कि भाई साहब हो सकता है कि Team India हार जाए इस मैच को, हो सकता है कि बुरी बेइज्जती हो जाए, क्योंकि पहली पारी तो छियालीस रनों पर ही Team India all team out हो गई थी। उसके बाद तो क्रिकेट जगत में बड़ी बुरी बेइज्जती हुई Team India की कि भाई साहब ये क्या हो गया Team India को, अपने घर में छियालीस रनों पर ऑल टीम आउट हो रहे हैं। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से Sarfraz Khan खुंटा गाड़कर खड़े हुए हैं, पहले virat kohli के साथ, उसके बाद Rishabh Pant के साथ जिस अंदाज में Sarfraz Khan खेले हैं, जाहिर तौर पर तारीफ तारीफ करनी होगी Sarfraz Khan की। मैं आपको स्कोर कार्ड एक बार दिखा देता हूं, उसके बाद में Sarfraz Khan के कारनामे की चर्चा करेंगे। स्कोर कार्ड एक बार देख लीजिए, क्योंकि चौथे दिन बारिश पड़ गई और बारिश के वक्त तक ये स्कोर कार्ड है, आ, लंच तक, लंच ब्रेक तक। आ, सेकंड इनिंग जो Team India की है, यशस्वी जायसवाल पैंतीस रन बनाए, अच्छा स्टार्ट दोनों को मिला था, rohit sharma, यशस्वी जायसवाल, rohit sharma बावन रन बनाए, virat kohli सत्तर रन। ऐसा लग रहा था कि शायद virat kohli का शतक आने वाला है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आखिरी ओवर में, तीसरे दिन के आखिरी ओवर में virat kohli आउट हो गए और वहां पर सत्तर रनों की जो पारी थी virat kohli की, उसकी तारीफ की जानी चाहिए, क्योंकि Sarfraz Khan के साथ जो पार्टनरशिप विराट ने की थी वो कमाल की थी। उसके बाद में Sarfraz Khan लंच तक एक सौ पच्चीस पर नॉट आउट हैं, कमाल की पारी खेले। और सबसे बड़ी बात क्या है, स्ट्राइक रेट देख लीजिए। टेस्ट क्रिकेट में जो एक बैजबॉल की चर्चा होती है, जो ये चर्चा होती है कि तेज गति से रन बनाओगे तो मैच जल्दी जीत जाओगे, ये देखेगा Sarfraz Khan का स्ट्राइक रेट देखिए, इक्यासी का स्ट्राइक रेट है, ये होती है बैजबॉल। उसके बाद में Rishabh Pant की बल्लेबाजी देखिए, तिरपन रन बनाए छप्पन गेंदों में, पांच चौके तीन छक्के, चौरानवे, साढ़े चौरानवे का स्ट्राइक रेट है। तो अगर बात बैजबॉल की होती है, अगर बात ये होती है कि कम ओवर्स में कैसे ज्यादा तेज रन बनाकर मैच जीता जाए, टेस्ट क्रिकेट की बात करें तो ये होती है बल्लेबाजी। इसीलिए Sarfraz Khan जो इक्यासी के आसपास के स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं, और Rishabh Pant जिन्होंने चौरानवे के आसपास स्ट्राइक रेट से रन बनाए, virat kohli ने कमाल की बल्लेबाजी की, rohit sharma, मतलब Team India के ऊपर से नीचे तक बल्लेबाजी को देख लीजिए, जो स्ट्राइक रेट में बदलाव आया है। पहले टेस्ट क्रिकेट में ऐसा नहीं होता था, पहले टेस्ट क्रिकेट बहुत धीमा होता था भारतीय बल्लेबाजों की बात करिए, लेकिन गौतम गंभीर के आने के बाद जो माइंडसेट बदला है Team India के खिलाड़ियों का, जिस तरीके से खेलने का अप्रोच बदला है, और सबसे बड़ी बात क्या है कि कप्तान rohit sharma खुद अपने कंधों पर जिम्मेदारी लेकर चलते हैं। कप्तान rohit sharma खुद तेज गति से रन बनाने की पहल करते हैं, तो उससे बाकी खिलाड़ियों के अंदर भी ये जोश आता है कि यार अगर हमारा कप्तान ऐसे खेल रहा है तो हम भी खेलेंगे। और वो जो माइंडसेट बदला है, ये जाहिर तौर पर Team India का जो माइंडसेट है पॉजिटिव माइंडसेट है। आपको अगर कम दिनों में मैच जीतना है, आपको अगर, क्योंकि आप डिफेंसिव होकर कभी कोई जंग नहीं जीत सकते, ये बात साफ है। आप अगर डिफेंसिव हो जाएंगे तो डिफेंसिव होकर आपके ऊपर विपक्षी हावी हो जाएगा। आप डिफेंसिव होकर कभी कोई जंग नहीं जीत सकते हैं। आपको मैदान पर लड़ना पड़ेगा, आपको मैदान पर खेलना पड़ेगा, आपको रन बनाने पड़ेंगे। आप अगर रन नहीं बनाएंगे तो और आ, डक करते चले जाएंगे, कोई रन नहीं बनाएंगे, प्रेशर लेते चले जाएंगे, तो आपके ऊपर विपक्षी हावी हो जाएंगे। तो ये अटैकिंग क्रिकेट जो Team India खेल रही है, जो माइंडसेट Team India का बदला है, जाहिर तौर पर इसकी तारीफ करनी पड़ेगी। और Rishabh Pant की तो यार सबसे ज्यादा सैल्यूट है, जिस अंदाज में खेल रहा है बंदा। मतलब आप पहली पारी की बात कर लीजिए, बेशक Team India छियालीस पर आउट हो गई थी, उसमें भी Rishabh Pant के बीस रन थे। सोचेगा आधे में रब आधे में सब, वो वाला हिसाब किताब था। छियालीस पर Team India all team out हो गई और Rishabh Pant के बीस थे, और उसके बाद में चोटिल हो गए थे, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से मैदान पर उतरे हैं और जिस अप्रोच के साथ उतरे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि पैर में दर्द है, घुटने में दर्द है या धीमे रन बनाएंगे, शॉट नहीं लगाएंगे, वो नहीं है। Rishabh Pant का सोचेगा किस अप्रोच के साथ खेल रहे हैं, किस तरीके की बल्लेबाजी Rishabh Pant कर रहे हैं। यह बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है Team India के लिए कि हमारे पास ऊपर से सात नंबर तक ऐसे बल्लेबाज हैं जो हमेशा चौथे गेयर में बल्लेबाजी करते हैं, जो चौके छक्के लगाने की ताकत रखते हैं। ये Team India, ये नई Team India है जिसको गौतम गंभीर बोलते थे कि मैं एक ऐसी टीम बनाना चाहता हूं जो चार सौ रन भी एक, एक दिन में बना सके, जिसके बल्लेबाज दो दिन खड़े भी हो सकें, जिसके गेंदबाज बीस विकेट चटका सके। मैं वो टीम बनाने का सपना देखता हूं। तो जाहिर तौर पर जो गौतम गंभीर का सपना है आ, कि एक दिन में टीम चार सौ रन बना सकती है, तो वो सपना गौतम गंभीर का इस टीम के साथ पूरा होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि ये वो टीम है जो एक दिन में चार सौ साढ़े चार सौ रन बना सकती है। और अगर कोई टीम एक दिन में चार साढ़े चार सौ रन बना सकती है तो उस टीम को हरा पाना उतना आसान नहीं है किसी भी टीम के लिए। एक दिन में साढ़े चार सौ रन अगर कोई टीम बनाती है तो सोचेगा विपक्षी टीम आधी तो वैसे ही धराशायी हो जाएगी कि किस तरीके से इस टीम का हमला कैसे रोका जाए, इस टीम के बल्लेबाजों को कैसे आउट किया जाए। क्योंकि अगर बल्लेबाज अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगे, आप अगर टेस्ट को वनडे क्रिकेट बना देंगे तो जाहिर तौर पर विपक्षी टीम तो आधी धराशायी पहले ही हो जाती है आपके शॉट देख के। तो ये एक जो माइंडसेट Team India का बदला है, ये पॉजिटिव माइंडसेट है, क्योंकि पहले दिन तो ऐसा लग रहा था जब Team India छियालीस पर आउट हो गई थी, ये मैच तो तीन दिन में खत्म हो जाएगा, न्यूजीलैंड तो Team India की हालत खराब कर देगा, क्योंकि उसके बाद में न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों ने अच्छी बल्लेबाजी की, साढ़े तीन सौ से ज्यादा का टारगेट Team India को दे दिया, एक बड़ा टारगेट Team India के ऊपर था, लेकिन सैल्यूट है, सैल्यूट है virat kohli, सरफराज और Rishabh Pant को किस तरीके की बल्लेबाजी करके Team India की मैच में वापसी कराई है, क्योंकि चौथा दिन है, लंच के वक्त बारिश आ गई तो जाहिर तौर पर थोड़ा सा वक्त बर्बाद होगा, लेकिन अगर Team India थोड़ा सा धैर्य बनाकर रखे, क्योंकि अभी विकेट बाकी हैं, अगर Team India धैर्य बनाकर रखे तो अगर जीत भी नहीं सकते, क्योंकि जीतने का भी मौका है। Team India ने ऐसा कारनामा कई बार किया है कि 40, 45, 50 ओवर में विपक्षी टीम को धराशायी कर दिया, ऐसा हो सकता है, और एक दिन में 90 ओवर डाले जाते हैं। अगर पांचवें दिन Team India पहला सेशन खेल लेती है, चौथे दिन को पूरा निकाल लेती है और पांचवें दिन का पहला सेशन भी खेल लेती है, तो बाकी दो सेशन में Team India अगर न्यूजीलैंड को आउट कर देती है तो इस मैच को जीतने का मौका है। 46 रनों पर आउट होने के बावजूद भी Team India इस मैच को जीत सकती है। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है आ, सरफराज, आ, क्योंकि ये जो है ना, ये अप्रोच जो है, जिस तरीके की अप्रोच Sarfraz Khan ने दिखाई है, जिस तरीके की बल्लेबाजी की, देखिए पहला टेस्ट शतक है, सबसे बड़ी बात क्या है, पहला टेस्ट शतक है, और अगर इस पहले टेस्ट शतक में, और वो भी मुश्किल हालात में, मुश्किल हालात में इसलिए कहूंगा क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम कमजोर टीम नहीं है, न्यूजीलैंड की टीम कमजोर टीम नहीं है, और ये पिच उतनी आसान नहीं है, गेंदबाजों को मदद है यहां पर। और सबसे बड़ी बात क्या है कि बारिश पड़ती जा रही है, जहां पर बारिश पड़ती है वहां पर थोड़ा सा मॉइस्चर होता है पिच पर, पिच पर मॉइस्चर होता है तो गेंदबाजों को मदद होती है, और न्यूजीलैंड के पास अनुभवी अनुभवी गेंदबाज है, आप इसका, आपको इसका पता है, अच्छे अच्छे अनुभवी गेंदबाज है न्यूजीलैंड के पास। तो जाहिर तौर पर न्यूजीलैंड की टीम की गेंदबाजी और बल्लेबाजी जिस तरीके की है, अगर आपके बल्लेबाज, आपके खिलाड़ी न्यूजीलैंड को इस तरीके का जवाब देते हैं, पहली पारी में 46 रन पर आउट होने के बाद आप अगर न्यूजीलैंड के गेंदबाजों को जवाब इस तरीके का देते हैं तो जाहिर तौर पर यह काबिले तारीफ और उसकी तारीफ होनी चाहिए। तो आपका Sarfraz Khan की बल्लेबाजी और Rishabh Pant की बल्लेबाजी पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि ये नई Team India है? ये Team India 450 रन एक दिन में बना भी सकती है, ये Team India दो दिन में मैच जीत भी सकती है, ये Team India दो दिन तक बल्लेबाजी खड़ी होकर कर भी सकती है? कमेंट करके बताइएगा आपका इस वीडियो पर क्या कहना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.